Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे हिडन स्टॉक्स की। लाइमलाइट में आने से पहले कैसी सिचुएशन होती है आप देखोगे, समझोगे। और Long Term Investment की जब भी बात करते हैं, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि फोकस रखना बड़े टाइम फ्रेम पे, मंथली, वीकली। वहाँ पे पेशेंस की बहुत इम्पोर्टेंस होती है, क्योंकि मंथली टाइम फ्रेम अगर आप सोच रहे हो उसके हिसाब से तो बहुत टाइम लगा देता है कई बार उस कंसोलिडेशन फेज में, लेकिन जो रैली आती है वो बहुत ही खतरनाक और बहुत ही ज़बरदस्त होती है। तो चलिए समझते हैं डिटेल में, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। आज हम बात करने वाले हैं जिस स्टॉक की, उसका नाम है computer age management services limited. बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक है, खास करके म्यूचुअल फंड्स की दुनिया का बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक है। Company mutual fund transfer agency, देखिए investor services, distribution services, asset management company services ये प्रोवाइड करती है। उधार कंपनी के ऊपर ना के बराबर का, लेकिन बारह हजार करोड़ का हो चुका है मार्केट कैपिटलाइजेशन। अब जरा ध्यान से देखिए स्टॉक को, पच्चीस सौ का price, computer age management system thirty eight percent profit growth, revenue growth को देख के तो आपको हो गया यार वाह क्या कंपनी है, क्या ग्रोथ है। आपको यार ऐसे ही स्टॉक्स के ऊपर नजरें बनानी पड़ेगी, लेकिन ऐसे स्टॉक्स अक्सर आसमानों पे जब पहुंच जाते हैं तो वो लाइमलाइट में होते हैं, लेकिन जब करेक्शन आती है तो वो लाइमलाइट से फिर से दूर हो जाते हैं। बहुत ध्यान देने वाली बात है। हम आपको बार-बार इस चीज़ के ऊपर फोकस कहते हैं कि मीडिया और न्यूज़ में आने से पहले स्टॉक को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि मीडिया और न्यूज़ में जब तक वो स्टॉक आता है तो फिर देखने को मिलती है प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि कई बार स्टॉक को न्यूज़ में लाया जाता है, मीडिया में लाया जाता है। जरा ये देखिए, ये रैली ग्यारह सौ बारह सौ के लेवल से आती है और जाती है सीधे कहाँ तक, कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट। और उसके बाद ये ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग आप देख रहे होंगे, क्लियर कट ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग के बाद धीरे धीरे लोअर हाई लोअर लो की सीरीज चलती है। और अब बहुत इंपॉर्टेंट फेज मैं कहूँगा इस कंसोलिडेशन पीरियड का। ये देख रहे हो आप, ये ये कंसोलिडेशन पीरियड के अराउंड आया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था इसके लिए। दो हज़ार की रेंज के अंदर इसने टच किया। और अगर आप ओवरऑल करेक्शन पीरियड को देखें और समझने की कोशिश करें, मैं बिल्कुल बॉटम टू बॉटम लेके जाऊंगा यहाँ पे देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है करेक्शन फेज को अगर आप देखो तो बिल्कुल आइडियल सिचुएशन जो कि 70% के अराउंड की होती है वहाँ से ये रिवर्स कर रहा है कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सिस्टम। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे जाके। देखिए हमेशा कोशिश करें जहाँ पे भी हो बड़े टाइम फ्रेम के साथ छोटे टाइम फ्रेम को देखें और समझने की कोशिश करें। अब ये देखिए यहाँ पे बहुत ध्यान से ये पार्ट समझने की कोशिश करना। अभी के टाइम पे रैली आती है और इस पर्टिकुलर पार्ट को देखिए, इस कैंडल को देखिए और उसके बाद यहाँ पे मैं कहूँगा कि इस वॉल्यूम को देखिए, ज़बरदस्त यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग इस प्राइस के दौरान हुई आपको देखने को मिली। यहाँ पीक पे नहीं, इस प्राइस के दौरान फिर प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिली। ये देखिए ये प्राइस के दौरान फिर से आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि प्राइस जहाँ से स्टार्ट हुआ था बड़ा मूव होना, ये देखिए, उसके बाद ये कंसोलिडेशन फेज देखिए और ये फेज देखिए, रैली होती गई, बड़ी प्रॉफिट बुकिंग। लेकिन अब आप देख सकते हो यहाँ पे एक बेस का फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है और प्राइस एक, एक रेंज में यहाँ पे चल रहा है। तो आने वाला टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है और ये स्टॉक की नज़रें अभी क्यों हमारे पास पड़ी हैं इसकी देखिए, देखिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइस बिल्कुल बड़े वॉल्यूम का आना जाना ख़त्म हो चुका है लगभग लगभग, और जो प्रॉफिट बुकिंग थी और उसके बाद आप कंसोलिडेशन फेज चल रहा है, एक बेस फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है वीकली टाइम फ्रेम पे। बेस फॉर्मेशन के साथ साथ आप देख रहे हो एमएसीडी धीरे धीरे मोमेंटम में आता हुआ, और बेस फॉर्मेशन को आप आरएसआई के नज़रों से भी अगर आप देखते हो तो ये ज़रा देखिए आरएसआई का भी बेस फॉर्मेशन ये देख सकते हो आप यहाँ पे बिल्कुल एक, एक मैं कहूँगा पीक का फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिला, एक बॉटम का फॉर्मेशन। और अब सिचुएशन समझते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। देखिए कभी भी हो हम बात करते हैं अक्सर कि जब भी आपको कंसोलिडेशन करेक्शन देखने को मिले और उस करेक्शन के दौरान छोटे टाइम फ्रेम अपनी दिशा और दशा बदलते हैं, तो आप देखिए मंथली में ये पीक जब बना उस टाइम पे आप आज डेली के सिचुएशन को देखिए और धीरे धीरे आप देखोगे कि लोअर लो लोअर हाई की सीरीज चलती गई और हमारा प्राइस धकेलता हुआ काफ़ी नीचे आ गया। इसने एक लो पॉइंट यहाँ पे बनाया। अब इस रेंज की हम बात कर रहे थे, इस रेंज को भी आप अंडरस्टैंड कर सकते हो। लो पॉइंट हमारे पास है और अब ये एरिया जो है लो एक हायर लो का बेस बनाता हुआ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 200 एसएमए से ऊपर प्राइस जा रहा है और यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, जो कि बहुत अच्छा एक पॉजिटिव सिग्नल है डेली टाइम फ्रेम में मंथली करेक्शन के हिसाब से। बस यही कारण है ये स्टॉक जो है वो रडार में आया है, क्योंकि इसका जो ये कंसोलिडेशन पीरियड है बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा। और अब हम समझेंगे इसी को एमएसीडी के टर्मिनोलॉजी में एक पॉजिटिविटी यहाँ पे आप देख पा रहे हो। अब धीरे धीरे करके एक मंथली की करेक्शन है, जैसा मैंने आपको कहा कि ये बहुत टाइम ले लेता है बेस फॉर्मेशन में कई बार, लेकिन हाँ अब डेली टाइम फ्रेम पे 200 एसएमए से जहाँ पे हम नीचे थे हम वापस आ चुके हैं।
अब अगर आप देखो इस पूरे जोन में देखो कि ऑलमोस्ट 77 80 के दौरान यहाँ पे, और आपको अगर डाइवर्जेंसेस के बारे में हम बार बार बात करते हैं, जैसे कई बार बुलिश डाइवर्जेंस, बीरिश डाइवर्जेंस, आप देखो कि प्राइस हायर हाई बना रहा है लेकिन आरएसआई लोअर हाई यहाँ पे बना रहा है, तो क्लियर कट सिग्नल होता है कि हाँ आने वाली सिचुएशन जो है इसमें एक डीपर करेक्शन की ओर इशारा कर रही है। लेकिन अब देखिए एक पॉजिटिविटी जो यहाँ पे देखने को मिल रही है, एक मोमेंटम जोन जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, दैट इज अ सिचुएशन के आने वाले टाइम पे स्टॉक में एक जो कि एक बहुत ही डीप करेक्शन जिसने देखी है सितंबर 2021 से लेके, आप देख सकते हो क्लियर कट पूरे साल भर की मैं कहूँगा लास्ट पीक जो है पिछले साल सितंबर में बना, लेकिन उसके बाद ये पूरी की पूरी करेक्शन देख रहा है। अभी अक्टूबर नवंबर की सिचुएशन आ चुकी है, एक पॉजिटिविटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड की दुनिया का ये शेयर है और ये कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा। जैसा अभी रिसेंटली हमने आरवीएनएल को डिस्कस किया था और अभी कैम्स के शेयर को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी देखिए हमेशा फोकस यही रहेगा हाई मोमेंटम, हाई प्रोबेबिलिटी और लो रिस्क की अपॉर्चुनिटीज के ऊपर। क्यों? क्योंकि जो देखिए हमेशा ये ध्यान रखने वाली बात है, मोमेंटम अच्छा होगा तो उसके सक्सेस के चांसेस भी अच्छे होंगे। तो कोशिश हमेशा यही रहेगी कि जब भी जहां पे भी जिस टाइम फ्रेम पे मोमेंटम लॉस हुआ है, अगर मैं मंथली और वीकली और डेली इन तीन टाइम फ्रेम के हिसाब से चल रहा हूं, तो डेली में अगर मोमेंटम लॉस हुआ है, 200 SMA की साइकिल बियरिश हुई है, तो उसको पॉजिटिव होने का, उसको बुलिश होने का इंतजार तो करना पड़ेगा। बस यही वेट टाइम, यही पेशेंस जो है वो चाहिए, इंतज़ार उसके बुलिश होने का। तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और कुछ सीखने को इन वीडियोस के माध्यम से आपको मिलता है तो डेफिनेटली कमेंट्स के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें कि किस तरीके से जो भी आप यहाँ पे सीखते हो। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, मार्केट में अगर लंबे वक्त तक बने रहना है तो risk management is the key. Risk management के ऊपर फोकस हमेशा बनाए रखना एंड वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you, thank you for watching the video.